Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं BBAU lucknow यानी कि Baba Bhimrao Ambedkar central university lucknow के अंदर जो सेकंड spot counselling होने वाली है, जो कि फ़िज़िकल होगी, उसके बारे में बात करने वाला हूं। तो जिन भी लोगों का कहीं पर admission नहीं हुआ है, जो भी लोग अभी भी admission के लिए वेट कर रहे हैं कि कहीं पर वेट हो जाए, तो उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो जो भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, अगर उनका कहीं admission हो गया है, नहीं हुआ है, या वो किसी Central University में admission लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ये सर्चेज में आ जाए और उन लोगों तक पहुंच जाए जिनका अभी तक कहीं पर भी admission नहीं हुआ है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता देता हूं कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या-क्या है वीडियो इसकी काउंसलिंग की। Then मैं उसके बाद बात करूंगा कि क्या-क्या आपको चाहिएगा, क्या-क्या नहीं चाहिएगा। तो सबसे पहले तो जो भी लोग इस काउंसलिंग में पार्ट लेना चाहते हैं उनको अपना फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए जो पोर्टल है वो 7 दिसंबर यानी कि आज ओपन हो गया है, चाहे वो यूजी कोर्स है, चाहे वो पीजी कोर्स है, चाहे वो डिप्लोमा कोर्स है, चाहे वो इंटीग्रेटेड कोर्स है। और जो, अ, <coughs> सैटेलाइट सेंटर है अमेठी, उसके लिए जो दोनों कोर्सेज़ के लिए 7 दिसंबर 2022 से 10 दिसंबर 2022 तक ये जो पोर्टल है ये ओपन रहेगा। ये पोर्टल कहाँ मिलेगा आपको? ये साइट के ऊपर मिलेगा, ठीक है। spot counselling जो होनी है इंक्लूडिंग दो, including those who completed their fresh registration, जिन्होंने पहले रजिस्टर कर लिया वो ठीक है, और जो 7 दिसंबर से 10 दिसंबर तक रजिस्टर कर रहे हैं उनको भी कंसिडर किया जाएगा। जो पहले भी हैं जिनको कुछ भी अलॉटमेंट नहीं हुआ वो भी कंसिडर किए जाएंगे। spot counselling की जो डेट है वो 13 तारीख से और 15 तारीख तक है, 13 तारीख से 15 तारीख तक है अमेठी में भी, ठीक है। Declaration of selected and wait list candidate, जो सेलेक्ट होंगे लोग और जो वेट लिस्ट में आएंगे उनका 16 तारीख को डिक्लेरेशन होगा। जिन लोगों का नाम आएगा लिस्ट के अंदर उनको चालान जनरेट होगा, उनको फीस जमा कराने के लिए चालान जनरेट होगा 16 तारीख को ही। लास्ट डेट जो फीस जमे सबमिट कराने की होगी वो 19 तारीख होगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा वो 20 तारीख को होगा, ठीक है। एक बार डेट वापस से बता दूं, 7 तारीख से 10 तारीख तक फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा। spot counselling होगी 13 तारीख से 15 तारीख तक। डिक्लेरेशन जो होगा सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का वो होगा 16 तारीख को। चालान जनरेट होगा फीस जमा कराने के लिए 16 तारीख को। लास्ट डेट जो है फीस सबमिट कराने की 19 तारीख और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा वो 20 तारीख को होगा। अब उसके बाद आगे बात कर लेते हैं। आगे बात करें, अगर उसके पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर दीजिए। क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो है all students are advise to keep regular check on university website, क्योंकि वहाँ पर <clears throat> आपको पता लगेगा कि किस कोर्स के अंदर कितनी वेकेंट सीट है। तो ये इसके लिए आपको जो, जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है उसको कंटिन्यूसली विजिट करना है, ठीक है। 13/12 से और 15/12 तक।
जो लोग पहले शॉर्टलिस्ट नहीं हुए हैं किसी भी स्लॉट के अंदर वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस काउंसलिंग के अंदर। काउंसलिंग जो है वो टोटली फिजिकल मोड में होगी, कोई भी ऑनलाइन मोड में नहीं होगी, यानी कि जिसको भी पार्टिसिपेट करना है उसको जाना पड़ेगा लखनऊ। वेकेंट सीट की डिटेल्स के लिए आपको कंटिन्यूसली जो वेबसाइट है यूनिवर्सिटी की उसको विजिट करते रहना है, कभी भी जो वेकेंट सीट की लिस्ट है वो निकल सकती है। उसके अलावा spot counselling में जो पेड सीट है, पेड सीट की काउंसलिंग भी इसी के अंदर हो जाएगी। कई सीटें जो हैं वो पेड सीट है, कई सीट जो फ्री सीट है, तो पेड सीट वाली जो है वो भी spot counselling में ही हो जाएगी। जिनको इसको पेड सीट पर एडमिशन लेना है वो भी मिलेगा। फीस जो जमा होगी वो समर्थ पोर्टल के थ्रू होगी। वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट को प्रिपेयर रहना है कि अगर सेलेक्टेड जो स्टूडेंट्स हैं वो एडमिशन नहीं लेंगे तो वेटिंग लिस्ट वालों को कॉल कर लिया जाएगा एडमिशन के लिए। कैंडिडेट्स जो भी होंगे उनको एक फ़ोटोकॉपी लेके जानी है, मतलब अपने जो सेल्फ अटेस्टेड फ़ोटोकॉपी लेके जानी है, जो भी उनके रिक्वेसाइड डॉक्यूमेंट्स हैं कौन-कौन से, जो कि होंगे माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, ये ओरिजिनल लेके जाने हैं। ओरिजिनल क्या क्या लेके जाना है, migration, transfer certificate, affidavits are not required at the time of counselling. ठीक है, candidates are not required to bring their documents in original, original में नहीं लेके जाना है। Migration, transfer certificate and affidavit are not required. तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं उनकी फोटोकॉपी लेके जानी है, वो ओरिजिनल नहीं लेके जाने हैं। माइग्रेशन, ट्रांसफर सर्टिफिकेट और एफिडेविट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और spot counselling के लिए। सैटेलाइट सेंटर जो कि अमेठी सेंटर है उसकी जो काउंसलिंग होगी वो अमेठी में होगी। Amethi will be held at satellite centre Amethi only, वो अमेठी में ही होगी। तो जो जिनको वहाँ पर एडमिशन लेना है तो उनको अमेठी में ही रिपोर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, candidates appearing for the spot counselling are informed that hostel facility is limited and university does not guarantee, यानी कि हॉस्टल की कोई गारंटी नहीं है कि आपको मिले या ना मिले। spot counselling के बाद मेरिट लिस्ट जो निकलेगी वो कैटेगराइज, कैटेगरी वाइज निकलेगी, जो कि 16 तारीख को डिस्प्ले होगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। 20 तारीख तक आपको क्या कराना है, आपको कंफर्मेशन कराना है। कौन-कौन से कोर्स के लिए होगी, बीकॉम, अगर मैं यूजी की बात करूँ तो बीकॉम की वो 13 तारीख को है, ये वेन्यू दे रखा है। मैं पीजी कोर्सेज़ की बात कर लेता हूँ। एमए हिस्ट्री की जो काउंसलिंग है वो होगी 15 तारीख को, मेन ऑडिटोरियम हॉल में 10:30 बजे सुबह। रिपोर्टिंग टाइम पर ध्यान रखना क्योंकि रिपोर्टिंग टाइम के बाद पहुँचते होते वो बाहर कर देते हैं। सोशियोलॉजी की 15 तारीख को है, पॉलिटिकल साइंस की 13 तारीख को है, एमए पब्लिक एड 13 तारीख को है, <clears throat> एमए इकोनॉमिक्स 14 तारीख को है, एमएससी इकोनॉमिक्स 14 को है, एमए हिंदी 14। <clears throat> मैं बात कर लेता हूँ एमएससी जूलॉजी, तो जूलॉजी की 13-12 को है, MSc human development and families 14-12 को है, एमएससी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ये 14-12 को, केमिस्ट्री की है 14-12 को, एमएससी फिजिक्स 14-12 को 2 बजे, ध्यान रखना एमएससी फिजिक्स वालों। केमिस्ट्री वालों सुबह 10:30 बजे जाना है, जूलॉजी वालों को 13 तारीख को 2 बजे जाना है, एनवायरमेंटल साइंस वालों को 13 तारीख को 10:30 बजे जाना है। एमएससी इंडस्ट्रियल बायोलॉजी 10:30 बजे 13 तारीख, एमएससी बायोटेक्नोलॉजी 13 तारीख 10:30 बजे। उसके बाद बात कर ले एमएससी मैथमेटिक्स, एमएससी मैथमेटिक्स को चौदह तारीख को साढ़े दस बजे सुबह, ये वेन्यू दे रखा है, ये चेक करते रहना आपने। लाइफ साइंस वालों को पंद्रह तारीख को दोपहर दो बजे, स्टैटिस्टिक्स वालों को चौदह तारीख को दोपहर दो बजे, हॉर्टिकल्चर वालों को पंद्रह तारीख को साढ़े दस बजे। बाकी के ये हैं, ये सारे देखते रहना। एमबीए वालों का मैं बता दूं एक बार, एमबीए में जो रूरल मैनेजमेंट में लेना चाहता है तेरह तारीख को साढ़े दस बजे, एमबीए ऑल के लिए तेरह तारीख को दो बजे, ठीक है। और ये बाकी के कोर्सेज़ हैं, तो ये देख लेना किस किस को कहाँ कहाँ जाना है, ये सैटेलाइट सेंटर का दिया हुआ है। तो ये था कि spot counselling जो हो रही है BBAU के अंदर तेरह तारीख से और पंद्रह तारीख तक। ये spot counselling लगभग हर यूनिवर्सिटी में, पंजाब की अगर हम बात करें तो वो अक्टूबर में चालू हुई थी, उसके बाद उसकी पहली काउंसलिंग हुई, फिर सेकंड काउंसलिंग हुई, फिर थर्ड भी हुई। थर्ड में भी जो पहली लिस्ट आई थी उसके अगेंस्ट एडमिशन नहीं हुए, उसके बाद फिर से उन्होंने एक लिस्ट निकाली कल, जिसकी आज लास्ट डेट है, और मेरे को ऐसा लगता है कि उसमें भी एडमिशन नहीं होंगे, क्योंकि जितनी भी लिस्टें देख रहा हूँ मैं या जितनी भी मैंने चेक की उनमें सभी में वही सेम सीट्स वापस रिपीट हो जाती है। अगर मैं बात करूँ किसी भी कोर्स की, अगर मैं फ़िज़िक्स की भी बात करता हूँ तो वही पंद्रह पंद्रह सीटें खाली पड़ी हैं। तो ये सारा जो चक्कर है वो इसलिए है क्योंकि काउंसलिंग प्रोसेस पूरी लेट चली थी, लेट चली थी तो बच्चे छोड़ते जा रहे हैं एडमिशन, जिसका डीयू में हो रहा है, अब डीयू के भी रिजल्ट आने चालू हो गए हैं, तो डीयू में जिनका हो रहा है और उन्होंने सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया हुआ है तो वो छोड़ रहे हैं सीटें, सीटें छोड़ रहे हैं तो वहाँ पर खाली हो रही है, खाली हो रही है तो वापस से spot counselling हो रही है। तो पंजाब का भी आज लास्ट डेट है, जिन लोगों को मेल किया था, मेरे समझ में पंजाब की एक दो लिस्ट और आनी है। इसके अलावा अगर हम राजस्थान वगैरह की बात करें तो यहाँ पर भी सीटें खाली होंगी क्योंकि डीयू के रिज़ल्ट चल रहे हैं। अगर हम बात करें हरियाणा की तो यहाँ पर भी अभी स्कॉट मेरे को लगता है कि काउंसलिंग एक और होगी। तो जिन लोगों का एडमिशन नहीं हुआ है उनको ऐसा कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों का एडमिशन नहीं हुआ है कहीं पे भी वो कम, कम से कम ये सात तारीख से और दस तारीख तक अपने आप को रजिस्टर करा ले, क्योंकि सभी लोग नहीं पहुंचते हैं एडमिशन लेने के लिए। ये हमने देखा था डॉक्टर हरि सिंह गौड़ के केस में भी और हरियाणा यूनिवर्सिटी के केस में भी कि सभी लोग नहीं पहुंचे थे, तो जिनके नंबर कम थे उन लोगों का एडमिशन भी हो गया था। इवन मैं बात करूं जनरल में जिन लोगों के सौ सौ नंबर थे वो पहुंच गए थे, उनका एडमिशन हो गया था। और मैंने ये कहा भी था कि चले जाना चले जाना, पर आप लोग जाते ही नहीं, बात सुनते ही नहीं, तो उसका खैर कुछ कर नहीं सकते, तो फिर रह जाते हो। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि <clears throat> जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया है वो तो बहुत ही अच्छी बात है, जिनका नहीं हुआ है घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो भी देख रहा है इसको लाइक ज़रूर कर देना, सर्च में आ जाएगा, सर्च में आ जाए तो आएगा तो वहाँ तक पहुँच जाएगा। जिनका एडमिशन नहीं हुआ है तो वो इसको देख के शायद फॉर्म भर दे और शायद उनका एडमिशन हो जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। वैकेंट सीट का जैसा ही मेरे को कुछ पता लगेगा मैं अपडेट कर दूंगा। बाकी पंजाब का एक बार ज़रूर देखते रहना आप लोग, पंजाब का अपने एंड पे भी मेरे को कुछ पता लगेगा तो मैं बता दूंगा, क्योंकि वहाँ पर भी मेरे को लगता है कि एक और काउंसलिंग होने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को छोड़ने से पहले चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना आप लोग।